हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। पढ़ाई लिखाई आप लोगों की बहुत अच्छे से चल रही होगी। ERAWORLD में आपका स्वागत है। और आज से जैसा बताया गया था कि मतलब कुछ नया होने वाला है, तो नया यही हुआ कि आज से ग्रामीण प्रवेश का भी जो हमारी क्लास शुरू हो चुकी है और वो वीडियो YouTube पे आ चुका है, आप लोग देख सकते हैं। और आज पॉलिटी का हमारा DAY 3 है, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे, राज्य के नीति निदेशक तत्व यानी कि भाग 4 के बारे में, ठीक। और जो भी हमारा नंबर दिया गया उनसे आप संपर्क कर सकते हैं, उसके बारे में आप आपसे बाद में बताएंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल पढ़ाई करते हैं हम लोग, ठीक। जैसे पहला क्वेश्चन हमारा देखिए, नीति निदेशक तत्व और मूल कर्तव्य। तो पहला क्वेश्चन हमारा आइए देखते हैं, राज्य के नीति निदेशक तत्वों को भारतीय संविधान की अनोखी विशेषता किसने कहा है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने, जवाहरलाल नेहरू ने, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, इनमें से कोई नहीं। किसने कहा है? भीमराव अंबेडकर जी ने। हमारा राज्य के नीति निदेशक तत्व किस जो है में कहाँ पे है? ये भाग 4 में है, ठीक। यह भाग 4 में जो इसकी ग-, मतलब जो इसके बारे में बताया गया है पूरा, और इसमें एक चीज़ और जोड़ा गया था छिहत्तरवें संविधान संशोधन में, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर, ठीक है, ये जोड़ा गया था। क्या जोड़ा गया था? मौलिक कर्तव्य, जिसे कहाँ रखा गया है? 51 के का में रखा गया है, ठीक है। थोड़ी सी जानकारी, अभी आगे क्वेश्चन होगा इससे रिलेटेड, देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा, एक कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारत के संविधान में किस भाग में है? तो बताया ही हमने ऊपर, भाग 4 में। तो ये कहाँ से कहाँ तक है, अगर इसको बात किया जाए कहाँ से कहाँ तक है ये? 36 से 51 तक, ठीक है। और जो कल मूल अधिकार था वो कहाँ से कहाँ तक था? 12 से 36 तक था। याद रखना, नोट्स बना लेना या फिर 2-3 बार ये वीडियो देखेंगे। हमारा तीसरा वीडियो है, बाकी 2 वीडियो YouTube पर अपलोड हो चुके हैं, आप उनको जो है जा करके देखिए। टॉपिक वाइज हमारा चल रहा है, आज DAY 3 है। जैसे हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस अनुच्छेद के माध्यम से श्रमिकों की प्रबंधन में भागीदारी सुनिश्चित की गई है? अनुच्छेद 45 से, अनुच्छेद 38 से, अनुच्छेद 43 ए से, अनुच्छेद 38 ए से। किससे सुनिश्चित की गई है? अनुच्छेद 43 ए से। ये डायरेक्ट अनुच्छेद जो है मतलब आता है, याद कर लेना इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम, चौथे क्वेश्चन की तरफ। राज्य के नीति निदेशक तत्व सहज अध्ययन के लिए निम्न में से कौन से भागों में विभाजित किया गया है? गांधीवादी, उदार बौद्धिकतावादी, समाजवादी, सभी। ये सभी हैं, सभी सही हैं, सभी को जो है कंबाइन करके यह बनाया गया है। बार बार ये कहें कहाँ पे? भाग 4 में, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक? 36 से 51 तक, ठीक, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, भारत के संविधान के अंतर्गत ग्राम पंचायतों का गठन निम्न में से किसमें है? नीति निदेशक तत्व में, मूलभूत अधिकार में, मूल कर्तव्य में। तो हम नीति निदेशक तत्व पढ़ रहे हैं तो इसी में होगा। किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद 40 में इसकी बात की गई है, आर्टिकल 40 में इसकी बात की गई है। और कहा गया है कि ग्राम पंचायत लेवल पे जो है इसमें प्रशासनिक स्तर पर जो है इसको मतलब शक्ति प्रदान की जाए अलग से, ठीक है। अनुच्छेद कहाँ पे है? अनुच्छेद 40 में दिया गया है ये ग्राम पंचायतों का गठन।
छठा हमारा क्वेश्चन कहता है भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि कहाँ से लिया गया है, मतलब कहाँ उल्लेख है ये? राज्य के नीति निदेशक तत्व में। कौन सा अनुच्छेद यह कहता है? यह आर्टिकल इक्यावन कहता है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा और शांति की अभिवृद्धि, ये विदेशी नीति से भी देखो जो है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यही कहता है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत की विदेशी नीति से संबंधित है? अनुच्छेद इक्यावन। और इक्यावन के का हमारा क्या कहता है? मौलिक कर्तव्य से, मौलिक कर्तव्य से। जो मौलिक कर्तव्य हमारा कहाँ से लिया गया है? रूस से, रूस के संविधान से लिया गया है मौलिक कर्तव्य हमारा। कुल कितने मौलिक कर्तव्य हैं? ग्यारह। ठीक है, ध्यान रखना। तो विदेशी नीति अनुच्छेद इक्यावन। ठीक, आठवां क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों में सम्मिलित नहीं है? देश की रक्षा एवं राष्ट्र की सेवा करना, हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझा समझाना और उनका परीक्षण करना, ग्राम पंचायतों के गठन में सहायता करना, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित एवं हिंसा से जो है हटके बनाना। तो यह कौन सा सम्मिलित नहीं है? गौरवशाली परंपरा का महत्व और उनका परीक्षण करना, ये इसमें सम्मिलित नहीं है। ये मौलिक कर्तव्य है हमारा, मौलिक कर्तव्य पहला हमारा मौलिक कर्तव्य है, सी भी हमारा मौलिक कर्तव्य में आता है और डी भी हमारा मौलिक कर्तव्य में आता है। रुकेगा इस वाले क्वेश्चन में जो है ये हमारा जो है सी वाला सही है, क्योंकि ये मौलिक कर्तव्य की बात कर रहा है ना, ये देखो मौलिक कर्तव्य की बात कर रहा है, तो मौलिक कर्तव्य में देखो देश की सेवा करना, राष्ट्र की, देश की रक्षा करना, राष्ट्र की सेवा करना, ये भी है, ये भी है हमारा, और सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित करना, ग्यारह जो मौलिक कर्तव्य हैं ये सारे दिए गए हैं। कौन सा नहीं है? तो ग्राम पंचायतों का गठन, अभी हमने ऊपर बताया ना कि जो है अनुच्छेद चालीस में जो है इसके गठन के बारे में बताया गया है, तो ये नीति निदेशक तत्व में आता है। ठीक है, तो इसमें कौन सा सही है? सी वाला सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नौवां क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, निम्न में से किस एक कमेटी आयोग ने संविधान में मूल कर्तव्य को सम्मिलित करने हेतु संस्तुति की थी? Swaran Singh committee, Balram Jakhar committee, Sarkaria आयोग, अशोक मेहता। तो स्वर्ण सिंह कमेटी ये कब बनी थी? उन्नीस सौ छिहत्तर में। ठीक है, कांग्रेस ने इसको बनाया था और फिर इन्हीं की संतुति पर जो है मूल कर्तव्य जोड़ा गया इक्यावन के काम में। कुल कितने मूल कर्तव्य हैं? ग्यारह। कहाँ से लिया गया है? रूस से। ठीक, दसवां नंबर का हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? राष्ट्रगान का सम्मान करना ये है, राष्ट्रीय महत्व स्थानों स्मारकों की रक्षा करना, प्रकृति वातावरण का संरक्षण और सुधार करना ये भी है, राष्ट्रीय संपत्ति का बचाव करना ये भी है, ये नहीं है। दूसरा वाला हमारा बी वाला नहीं है। ठीक, ग्यारह नंबर का क्वेश्चन कहते हैं, भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार, या उपबंध किसमें शामिल है? या उपबंध अनुच्छेद इक्कीस में, ये तो मौलिक अधिकार में आ जाएगा। अनुच्छेद पैंतालीस ये भी नहीं है, अनुच्छेद इक्यावन का ए मौलिक कर्तव्य से आ जाएगा, तो ये क्या है? अड़तालीस ए। ठीक है, पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार से।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बारह नंबर का क्वेश्चन है हमारा, भारतीय भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? लोक चुनाव में मतदान, अब मतदान तो सबका अधिकार है, ठीक है, तो यही सही है। बाकी देखो वैज्ञानिक प्रवृत्ति ये मौलिक कर्तव्य है हमारा, संविधान के प्रति निष्ठावान रहना, आदर्शों का सम्मान करना, सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना, ये सब हमारे क्या है, मौलिक कर्तव्य हैं, ठीक है, इसको सम्मिलित किया गया है। ठीक, तेरह नंबर का क्वेश्चन हम आते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल हैं? मूल कर्तव्य कहाँ शामिल है, बार बार बताया जा रहा है, इक्यावन एक इक्यावन ए में, यानी कि का में। कितने मूल कर्तव्य हैं टोटल? ग्यारह। कहाँ से लिया गया है? रूस से। चौदह नंबर का क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का नीति निदेशक तत्व है? धर्म की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता, समान नागरिक संहिता, विधि के समक्ष समानता। तो देखो धर्म की स्वतंत्रता ये हमारे जो है मौलिक अधिकार के अंतर्गत ही सवाल है, प्रेस की स्वतंत्रता भी मौलिक अधिकार के अंतर्गत, विधि के समक्ष समानता, कल इस वाले वीडियो में सब सारे क्वेश्चन हो चुके हैं। तो ये समान नागरिक संहिता जो यही सही है हमारा। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में कहाँ सुनिश्चित किया गया है? यह भारत के संविधान के राज्य के नीति निदेशक तत्व का एक अंग है, ठीक है, समान कार्य के लिए समान वेतन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अभी अड़तालीस ए में पर्यावरण से रिलेटेड आपने आप लोगों ने देखा। अब कह रहा है कि अनुच्छेद अड़तालीस क्या कहता है, ये अनुच्छेद अड़तालीस क्या कह रहा है हमारा, ग्राम पंचायत का गठन ये तो चालीस में है, काम करने का अधिकार ये भी अलग अनुच्छेद है, समान नागरिक संहिता अलग अनुच्छेद है, लेकिन कृषि एवं पशुपालन का गठन हमारा क्या कहता है, अनुच्छेद अड़तालीस कहता है, ठीक। अनुच्छेद ये क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? मौलिक अधिकार के अंतर्गत नहीं, मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत बिल्कुल नहीं, चुनाव आयोग अधिनियम के अंतर्गत नहीं, राज्य के नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत अनुच्छेद चालीस हमारा यानी कि आर्टिकल चालीस के अंतर्गत इसे रखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर का क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति निदेशक तत्वों में निहित है? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों में का संरक्षण, पुरुष और स्त्रियों दोनों को समान कार्य के लिए समान वेतन। तो ये डी वाला हमारा सही है, बाकी ये सब तो मौलिक अधिकार के अंतर्गत आ रहे हैं। प्राण और दैहिक स्वतंत्रता बीस इक्कीस अनुच्छेद को बता रहा है, अपराध के लिए दोष सिद्ध ये अलग अनुच्छेद, ये सब कहाँ पे आ रहे हैं, मौलिक अधिकार के अंतर्गत आ रहे हैं, लेकिन ये डी वाला हमारा इसमें सही है जो राज्य के नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत आता है। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है कि बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम कब पारित किया गया था? बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित किया गया था, ठीक, याद रखना एकदम एग्जैक्ट डेट कभी कभी पूछ लेता है आयोग।
भारत के कल्याणकारी राज्य होने का विचार पाया जाता है संविधान की प्रस्तावना में, मौलिक अधिकार में, राज्य के नीति निदेशक तत्व में, ए और सी। देखो संविधान की प्रस्तावना में जो भी शब्द गढ़ा गया है, एक एक शब्द, उन सबको जो है आगे विस्तारित किया गया है। तो कल्याणकारी राज्य का जो जो है एक देखा गया है सपना, वो किसमें है? भारत के राज्य के नीति निदेशक तत्व में। तो इसका सही ऑप्शन तो ये है, यानी कि प्रस्तावना में जो शब्द हैं वही उसी शब्द को जो है डिटेल में कहाँ पे बताया गया है, राज्य के नीति निदेशक तत्वों में बताया गया है। तो इसको ध्यान रखना, दोनों सही है इसका, मतलब प्रस्तावना में भी और राज्य के नीति निदेशक तत्व में भी। इक्कीसवां नंबर का क्वेश्चन, बयालीसवें संशोधन अधिनियम 1976 से भारतीय संविधान में एक नया अध्याय जोड़ा गया। एक नया अध्याय हमारा मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था। और बार बार बता रहे हैं मौलिक कर्तव्य कहाँ पे है, इक्यावन के का में, यानी कि, कि इक्यावन के ए में। कब जोड़ा गया? बयालीसवें संविधान संशोधन में 1976 में ही रखा गया। ये इसको बताया किसने था? स्वर्ण सिंह समिति ने बताया था इसको कि भैया एक इसको भी जोड़ दो, स्वर्ण सिंह समिति। और कहाँ से लिया गया है? रूस से। ठीक। बाईसवां क्वेश्चन है हमारा, संविधान का भाग चार किससे संबंधित है? मूल अधिकार से। अच्छा, मूल अधिकार का जो अनुच्छेद है वो कहाँ से कहाँ तक है? बारह से छत्तीस तक, याद रखना, भूल मत जाना, छत्तीस नहीं पैंतीस तक, ठीक है। नागरिकता, मौलिक कर्तव्य, तो ये भाग चार किससे संबंधित है? मौलिक कर्तव्य से संबंधित है। ऊपर हो सकता है कि मैंने जो है बारह से छत्तीस बताया था, बारह से छत्तीस नहीं बारह से पैंतीस तक है, छत्तीस से इक्यावन तक तो जो है मौलिक इधर आ जाता है राज्य के निदेशक तत्व, ठीक है। तो ऊपर हो सकता है मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने किसी क्वेश्चन में बारह मौलिक मूल अधिकार जो है बारह से छत्तीस बताया है, बारह से पैंतीस तक है, ठीक है, यहाँ पे सुधार कर लेना मूल अधिकार का जो अनुच्छेद है। निम्न में से भाग तीन किससे संबंधित है? भाग तीन, भाग तीन भी बताया ना किससे संबंधित है? मूल अधिकार से। कल हमने इस, इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाया है, उसको आप लोग देख लीजिए। ये कहाँ से कहाँ तक है? बारह से पैंतीस तक, ठीक है। मूल अधिकार के बारे में जितना भी बताया गया है, चौदह से अट्ठारह अलग है, फिर जो है उन्नीस से बाईस है, फिर तेईस चौबीस है, पच्चीस से अट्ठाईस तक है, और फिर उनतीस और तीस सब बताया गया है, ठीक है। तो इसको आप लोग देख लीजिएगा। तो आज हमारे ये तेईस क्वेश्चन थे, ये हमारा नंबर दिया गया है, इसमें जो है आप लोग कॉल करके जो है इनसे संपर्क कर सकते हैं और इनसे बातचीत करके जो है अपना टेलीग्राम से जुड़ जाइए। बाकी ये सीरीज चल ही रही है, टेलीग्राम पर आपको फ्री में जो है पीडीएफ मिल जा रहा है, पीडीएफ मिल जा रहा है और बहुत सारी जो है चीज़ें जो है फ्री में मिल जा रही हैं। और कोर्स से अगर जुड़ना जुड़ना चाह रहे हैं तो कोर्स के बारे में भी थोड़ा सा बता दें, आप लोगों को जानकारी दे दें। यह है हमारा कोर्स, वीडियो टेस्ट सीरीज अलग है, लेखपाल का अलग है, मेंस के लिए बैच है, ये प्री वाला बैच है, इनलाइटमेंट नामक एक कोर्स अलग जनरेट किया गया है, इसके बारे में हमने एक वीडियो बनाया है, उसको जाकर के YouTube चैनल पे हमारे देख सकते हैं। तो संपर्क करके बहुत ही मिनिमम प्राइस रखा गया है, फुल गाइडेंस के साथ जो है आप लोगों को साथ जो है पूरी सहायता की जाती है। तो इससे हम यही बताएंगे कि ये कोर्स अगर आप लेना चाहें, आप, आप लोगों के लिए बहुत ही बेनिफिट होने वाला है। तो आप लोग इन जो है दिए गए नंबरों से संपर्क करके जो है जुड़िए, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, ठीक है। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अगले सीरीज के साथ, ठीक है। धन्यवाद।